Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों आज का जो वीडियो है, इस वीडियो हम लोग डिस्कस करेंगे अबाउट steel स्ट्रक्चर। steel के टाइप्स कौन कौन से होते हैं, उसके बाद जो टाइप्स होता है उन टाइप्स को हम कौन सा सेक्शन कहाँ पे यूज करेंगे आज तक नहीं पता चल पाया होगा आपको। कहीं आपने i section देख लिया, कहीं पे टी सेक्शन देख लिया, कहीं channel सेक्शन देख लिया, कहीं angle section देख लिया और आप कंफ्यूज हो कि कौन सा कहाँ पे यूज करेंगे। ठीक है, कभी रोलिंग सेक्शन भी देख लेते हैं हम लोग। तो दोस्तों आज के वीडियो में ये सारी चीजें हम लोग क्लियर कर लेंगे। दोस्तों सबसे पहले आपको पता होना चाहिए steel दो टाइप के होते हैं, एक होता है कोल्ड रोल steel होता है और एक होता है हॉट रोल steel. दोस्तों सबसे ज्यादा जो सेक्शंस होते हैं वो हॉट रोल steel में होते हैं। और मैं आपको पहले क्लियर करना चाहूंगा कोल्ड रोल क्या होता है। कोल्ड रोल मीन्स आपने देखा होगा ट्रेन की पटरियां देखा है, वो कोल्ड रोल है। क्या है वो? कोल्ड रोल steel है वो। आपने क्या आपने क्या हॉट रोल steel देखा है क्या? Hot roll steel I section तो देखा होगा ना, टी सेक्शन तो देखा होगा ना। भाई साहब ये सब क्या है? ये सब हॉट रोल steel है। तो आई हॉट रोल steel जो है इनके कई ढेर सारे टाइप्स हैं। तो चलिए देखते हैं कि क्या क्या टाइप्स हैं और कौन सा टाइप कहाँ पे यूज करते हैं। दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले i section की। I section use कहाँ पे करते हैं, पहला आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आना चाहिए। तो दोस्तों i section हम लोग यूज करते हैं जहां पे axial force आता है, जहां पे क्या आता है, axial force आता है। साथ ही साथ i section वहां पे भी आप यूज कर सकते हो जहां पे बेंडिंग होने का चांस ज्यादा है, बेंडिंग होने का चांस ज्यादा है। I section के ढेर आपने देखे होंगे दोस्तों कि ढेर सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि I S J B, I S L B, I S M B, I S W B, I S C S. ये क्या होते हैं आपने कभी सोचा? कई लोग बोलते होंगे सर मैंने पढ़ा था बट भूल गया हूं। तो चलिए आज देख लेते हैं। दोस्तों सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो I S J B, Indian standard junior beam. इसके बाद बात करूं I S L B, Indian standard light weight beam. इसके बाद बात करूं I S M B, Indian standard medium weight beam. इसके बाद बात करूं I S W B, I S W B क्या होता है, Indian standard wide flange beam. इसके बाद आपका क्या होता है, I S C S, Indian standard column centre. दूसरा दोस्तों आपने देखा होगा channel section. Channel section में आप सब कंफ्यूज होते होंगे कि channel सेक्शन हम लोग को लगाना कहाँ पे चाहिए। channel सेक्शन वहां लगाना चाहिए जहां पे ट्रांसवर्स लोड आता हो। साथ ही साथ अगर दो channel सेक्शन को आप मिला देंगे तो उसे आप एज अ कॉलम भी यूज कर सकते हैं। channel सेक्शन के भी अलग अलग ढेर ढेर टाइप्स ढेर ढेर टाइप्स होते हैं। कौन कौन से टाइप्स आपने देखे हैं? दोस्तों सबसे पहला आपने देखा होगा I S G C, Indian standard gate channel. इसके बाद आपने देखा होगा दोस्तों I S L C, Indian standard light weight channel. आपने देखा होगा I S J C, Indian standard junior channel. दोस्तों आपने देखा होगा I S M C, Indian weight channel with flange width.
दोस्तों आपने देखा होगा I S M C P, Indian standard weight channel with parallel flange. तो आपने देखा होगा angle section, और आप सोचते होगे ये angle section हम यूज कहाँ पे करेंगे। एडवांस steel, टेकला, ऑटोकैड, कई जगहों पे आपने angle section देखा। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूं कि angle section यूज कहाँ पे करना है। angle section आप टेंशन और कॉम्प्रेशन दोनों चीज के लिए यूज कर सकते हो, और कहाँ पे यूज कर सकते हो, ट्रसेस में यूज कर सकते हो। ट्रस मेंबर के लिए angle section यूज करते हैं, टेंशन के लिए भी और कंप्रेशन के लिए भी। इसके दो पार्ट हैं, दो अलग अलग होती है, Indian standard equal angle section, Indian standard unequal angle section. ये दोनों angle section होते हैं, एक अनइक्वल होता है और एक होता है इक्वल होता है। इन दोनों को कहाँ पे यूज करना है दोस्तों, एक टेंशन के लिए और एक कंप्रेशन के लिए। टेंशन कंप्रेशन दोनों के लिए दोनों यूज कर सकते हो और ट्रस मेंबर में यूज करना है इसको। तो आप लोगों ने कई ढेर सारे टी सेक्शन देखे होंगे, फिर आप सोचोगे टी सेक्शन में यूज कहाँ पे करूं। तो दोस्तों आपको टी सेक्शन ब्रैकेट लोड के लिए लगा सकते हैं। ब्रैकेट कैसे, आपके पास ये एक बीम है और एक यहाँ पे एक यहाँ पे एक अलग से कॉलम जा रहा है, इनके बीच को कनेक्ट करना है। तो कनेक्ट करने के लिए ब्रैकेट लोड लगाते हैं। क्या लगाते हैं, ब्रैकेट लोड लगाते हैं। साथ ही साथ टी सेक्शन आप किसी रेक्टेंगुलर टैंक को लेवल में लाने के लिए भी एक बीम डाल सकते हैं, वहां पे भी आप टी सेक्शन को यूज कर सकते हैं। अब मैं बात करूं steel इन टी सेक्शन की, तो दोस्तों टी सेक्शन भी कई ढेर सारे टाइप्स के होते हैं, जैसे कि I S N T, I S D T, I S M L T, I S M T, I S H T. ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के टी सेक्शंस होते हैं जो हम लोग यूज करते हैं दोस्तों, और यूज करके हम लोग अपने ब्रैकेट लोड को हम लोग लगा सकते हैं। साथ ही साथ जहां पे हमको जरूरत है लेवल ले आने की, वहां पे भी हम लोग टी सेक्शन को यूज कर सकते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट सेक्शन की, that is rolled steel होता है दोस्तों। रोल्ड steel हम लोग कहाँ पे यूज करते हैं, ये टेंशन मेंबर के लिए यूज किया जाता है। ये जस्ट एक तरीके के स्लैब जैसा होता है। इसको हम लोग इंडियन कोड में I S F से रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे fifty I S F eight अगर ऐसा लिखा है तो आपको समझ जाना चाहिए फिफ्टी विड्थ है और एट उसकी थिकनेस है। इस तरीके से दोस्तों कई ढेर सारे steel सेक्शंस होते हैं जिनको हमको पता होना चाहिए कि ये यूज कहाँ पे करते हैं। क्या आपको इस तरीके से steel के बारे में और ज्यादा डीप नॉलेज चाहिए? आप चाहते हो कि मैं बताऊं channel सेक्शन को डिजाइन कैसे करते हैं, बोल्ट को डिजाइन कैसे करते हैं? अगर हाँ तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, हाँ जी सर steel स्ट्रक्चर के बारे में और बताइए। तो मैं ये तो मेरा एक इंट्रोडक्शन पार्ट था जिसमें मैंने कुछ सेक्शन को बताया कौन से सेक्शन कहाँ पे यूज करना चाहिए। नेक्स्ट सेक्शन में हम लोग मिलेंगे तो हम लोग इनके डीप नॉलेज जो भी आप कमेंट करोगे उसके अकॉर्डिंग हम लोग टॉपिक सेट करेंगे steel स्ट्रक्चर का, और steel स्ट्रक्चर को भी काफी आगे तक हम लोग जाके पढ़ेंगे।
ये सारी चीजें इंटरव्यू से रिलेटेड है। मैं कुछ भी इंटरव्यू के बाहर से नहीं पढ़ाता क्योंकि मेरा काम ही है इंटरव्यू के लिए आपको प्रिपेयर करना। तो ये सारे टॉपिक्स, अभी जो नेक्स्ट टॉपिक भी जो आ रहे हैं ये हम steel स्ट्रक्चर के इंटरव्यू के लिए पढ़ेंगे। आपको लगता है कि आपको किसी टॉपिक्स के बारे में इंटरव्यू में पूछा गया था steel में और आप उसके बारे में नहीं बता पाए हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताना। कई लोगों ने बहुत अच्छे से मुझे रिप्लाई किया, जैसे कि रोहित थे, उन्होंने एक इंटरव्यू दिया तो उन्होंने बताया सर मुझे ये ये क्वेश्चन नहीं आया, इस पे वीडियो बनाइएगा प्लीज। तो डेफिनेटली मैं उस उन पर जरूर बनाऊंगा। साथ ही साथ अगर आप भी किसी इंटरव्यू में गए और आपने वहां पे क्वेश्चन नहीं बता पाए तो नीचे कमेंट में बताइएगा, मैं आपके उस क्वेश्चन का एक वीडियो बना के आप तक प्रेजेंट करूंगा। मेरी वीडियो सीरीज कैसे लग रही है थोड़ा सा वायरल कर दो, थोड़ा सा मुझे और ज्यादा स्टेमिना आ जाएगी। जैसे ही वायरल करोगे मैं और ज्यादा टॉपिक लेके आने लगूंगा और दिन में एक नहीं, अभी दिन में हमारी एक वीडियो आती है, दिन में मैं जल्दी ही दो वीडियो कर दूंगा अगर आप लोग हमारा साथ देंगे। तो प्लीज शेयर बटन पे क्लिक करिएगा और अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पेज को वायरल कर दीजिएगा। अगर आप वायरल करेंगे तो देखिएगा मैं बहुत जल्दी एक दिन में दो वीडियो इंटरव्यू से related full civil engineering course cover करने की कोशिश करूंगा, सॉफ्टवेयर प्लस थियोरेटिकल। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।